नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में किसानों की आय दोगुनी हो, राज्यपाल ने कृषि विभाग से विशेष ध्यान देने को कहा। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि Jharkhand में कृषि उत्पादन के क्षेत्र में गंभीरतापूर्वक ध्यान देने की आवश्यकता है ताकि किसानों की आय दोगुनी हो सके। Jharkhand राज्य कृषि के क्षेत्र में सेंटर फॉर एक्सीलेंस के रूप में जाना जाए। कृषि एवं पशुपालन विभाग के पदाधिकारी इस दिशा में काम करें। राज्यपाल ने ये बातें कृषि एवं पशुपालन विभाग के सचिव, विभाग के निदेशक निशा उरांव तथा सील बायोटेक लिमिटेड के पदाधिकारियों से कही। मौके पर राज्यपाल के प्रधान सचिव नितिन मदन कुलकर्णी भी उपस्थित थे। बता दें, राज्यपाल रमेश बैस ने पदाधिकारियों को फल, सब्जी एवं फूल उत्पादन के क्षेत्र में विशेष ध्यान देने हेतु कहा। उन्होंने किसानों को जागरूक करने, उन्हें गुणवत्तापूर्ण बीज व पौधे उपलब्ध कराने, जैविक कृषि को अपनाने की बात कही ताकि किसानों को कम लागत से अधिक आय प्राप्त हो। Jharkhand में बुधवार को कई दिन के बाद बंगाल की खाड़ी से मानसूनी हवा का प्रवेश हुआ। मानसूनी हवा के प्रवेश के साथ ही बरसने वाले बादलों का समूह दक्षिण पूर्वी दिशा से कोल्हान प्रमंडल से आगे बढ़ा। इसके प्रभाव से कोल्हान प्रमंडल राज्य के मध्य, उत्तर पूर्वी एवं उत्तर पश्चिमी भाग में कई जगहों पर अच्छी बारिश भी हुई। इस दौरान तेज गति से हवा का बहाव होता रहा। Jharkhand में मानसून 10 जुलाई से फिर से सक्रिय होगा। इसके प्रभाव से राज्य के सभी इलाके में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। गोड्डा में सीएम Hemant के कार्यक्रम में पोषण सखियों का हंगामा। गोड्डा में सीएम हेमंत सोरेन के कार्यक्रम में उस समय अजीब स्थिति हो गई जब कुछ महिलाओं ने हंगामा कर दिया। सीएम हेमंत सोरेन जब मंच से भाषण दे रहे थे, ठीक उसी वक्त पोषण सखी प्रदर्शन करने लगी। उन्होंने सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए कहा कि छह साल तक उन्होंने काम किया, अब उन्हें हटा दिया गया। ऐसे में अब आखिर वे कहाँ जाएं। बता दें, सीएम सोरेन गोड्डा में योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करने आए थे। इस हंगामे के शांत होने के बाद सीएम हेमंत सोरेन ने अपनी बात जारी रखी। उन्होंने पेंशन योजना पर सरकार के प्रयास की सराहना की और कहा कि सिर्फ गोड्डा जिले में ही एक लाख तीस हजार से ज़्यादा पेंशन धारक बन चुके हैं। केंद्रीय विद्यालयों की तर्ज पर Jharkhand में मिलेगा मॉडल स्कूल के शिक्षकों को मानदेय। Jharkhand के मॉडल विद्यालयों में कार्यरत सभी घंटी आधारित शिक्षकों को अब केंद्रीय विद्यालय के शिक्षकों की तरह मानदेय मिलेगा। राज्य सरकार ने Jharkhand उच्च न्यायालय के आदेश पर सभी घंटी आधारित शिक्षकों को केंद्रीय विद्यालयों की तरह मासिक मानदेय देने का निर्णय लिया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने बुधवार को इसे लेकर आदेश जारी कर दिया है। मॉडल विद्यालयों के सभी घंटी आधारित स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों को सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये तथा स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों को छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये मासिक मानदेय मिलेगा।
नक्सलियों से लड़ रहे जवानों का पचपन लाख का बीमा। Jharkhand में नक्सल विरोधी अभियान में लगे राज्य के पचासी हजार एक सौ इक्यानवे जवानों अधिकारियों के लिए इस वर्ष पचपन लाख रुपए का बीमा होने जा रहा है। बता दें, गत वर्ष अड़तालीस लाख रुपए का बीमा हुआ था। इस वर्ष बीमा राशि में सात लाख रुपए की बढ़ोतरी हुई है। इस वर्ष बीमा में नियम व शर्तों में कई बदलाव किए गए हैं। पहले सिर्फ अभियान में लगे जवानों अधिकारियों के लिए सांप से काटने से मौत पर साढ़े सात लाख रुपए की बीमा राशि देने का प्रावधान था। इस वर्ष नई नीति में सांप काटने के अलावा मलेरिया या कोरोना से मौत को भी जोड़ा गया है। अब सांप काटने, मलेरिया या कोरोना से मौत होने की स्थिति में मृतक पुलिसकर्मी पदाधिकारी के आश्रितों को बीस लाख रुपए, इलाज की स्थिति में साढ़े सात लाख रुपए देने का प्रावधान किया गया है। सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग पर लगेगा जुर्माना। प्लास्टिक बैन के बाद Jharkhand की राजधानी रांची शहर की दुकानों में लोग थैलियां लेकर पहुंचने लगे हैं। हालांकि इनमें से कई ऐसे भी लोग हैं जो बिना थैलियों के दुकानों पर पहुंच रहे हैं, सिंगल यूज प्लास्टिक को इस्तेमाल में ला रहे हैं। बता दें, रांची के लालपुर चौक पर फल की दुकानों पर सिंगल यूज प्लास्टिक की जगह कागज से बने ठोंगे का इस्तेमाल में लाया जा रहा है, जिससे ऐसा लग रहा है कि दुकानदार तो प्रशासनिक आदेशों का पालन करने लगे हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने रिम्स में जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन का किया उद्घाटन। लंबे इंतजार के बाद बुधवार को रिम्स के जेनेटिक्स और जीनोमिक्स विभाग में जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन का उद्घाटन स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने किया। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि अब कोरोना के नए वेरिएंट की जांच Jharkhand खुद कर सकेगा। अभी तक भुवनेश्वर से जांच कराया जाता था, जिसमें 20 से 25 दिन का समय लगता था, लेकिन अब Jharkhand आत्मनिर्भर हो चुका है और कोरोना वायरस संक्रमण के वेरिएंट की जांच रिम्स में हो सकेगा। मालूम हो कि स्वास्थ्य विभाग ने निर्माता कंपनी से पाँच करोड़ में अमेरिका से जीनोम मशीन मंगाई है। मशीन मंगाने के लिए सरकार की अधिकृत एजेंसी जैम में निविदा आमंत्रित की गई थी, जिसके बाद कंपनी ने उपकरण के लिए लगभग अढ़ाई करोड़ की राशि तय की थी। पलामू पुलिस की अपील, सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करे। प्लास्टिक मुक्त पलामू अभियान की शुरुआत पलामू पुलिस अधीक्षक चंदन सिन्हा के नेतृत्व में डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन एवं बेलवा टीका सब्जी मार्केट रोड में की गई। एसपी श्री सिन्हा ने दुकानदारों के साथ साथ आमजनों से भी सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करने की अपील की। बता दें, श्री सिन्हा ने दुकानदारों के साथ साथ आमजनों से सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करने की अपील करते हुए उन्होंने इसके इस्तेमाल से होने वाले नुकसान के बारे में लोगों को जानकारी दी। उन्होंने कहा कि यह पर्यावरण के लिए नुकसानदायक है, स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक है। पुलिस पहले लोगों को जागरूक करेगी, इसके बाद कार्रवाई की जाएगी।
Jharkhand में मदरसों को छह साल बाद मिली अनुदान राशि। राज्य के मदरसों को छह साल बाद केंद्र से अनुदान मिला है। केंद्र द्वारा देश भर में मदरसा को अनुदान दिया जाता है। बता दें, केंद्र द्वारा वर्ष 2009 में योजना शुरू की गई थी। योजना लागू होने के बाद 15-16 से वर्ष 2020-21 तक मदरसा को अनुदान नहीं मिला। अब केंद्र ने 2021-22 के लिए अनुदान स्वीकृत किया है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने अनुदान को लेकर केंद्रीय अल्पसंख्यक कार्य मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी को पत्र लिखा था। Jharkhand के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की बेटी का निधन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की पुत्री के आकस्मिक निधन पर ट्वीट कर शोक व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने परमात्मा से दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान कर शोक संतप्त परिवार को दुख की घड़ी को सहन करने की शक्ति देने की प्रार्थना की है। बता दें, सीएम श्री सोरेन ने ट्वीट कर कहा है कि मुख्य सचिव श्री सुखदेव सिंह जी की बेटियाँ के आकस्मिक निधन की दुखद खबर सुनकर स्तब्ध हूँ। परमात्मा दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान कर शोक संतप्त परिवार को दुख की विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे। इस दुख की घड़ी में पूरा राज्य श्री सुखदेव जी एवं उनके परिवार के साथ खड़ा है। सीएम Hemant ने गोड्डा में सत्रह योजनाओं का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गोड्डा पहुँचे। यहां उन्होंने नए समाहरणालय भवन का उद्घाटन किया। मौके पर 215 योजनाओं के आधारशिला रखते हुए सत्रह योजनाओं का उद्घाटन भी किया। इस दौरान उन्होंने 1316 लाख रुपए की परिसंपत्ति भी बांटी। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि सरकार हर वर्ग के कल्याण के लिए योजनाओं को धरातल पर उतारने का काम कर रही है। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी के समय बच्चों के शिक्षा में बहुत नुकसान हुआ। ऑनलाइन तो कुछ बच्चे पढ़े, लेकिन सरकारी स्कूल के बच्चे को अत्यधिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। रेलवे बोर्ड चेयरमैन से मिले सांसद संजय सेठ। रांची के सांसद संजय सेठ ने दिल्ली में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन विनय कुमार त्रिपाठी से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने रांची से चलने वाले विभिन्न ट्रेनों के विस्तारीकरण करने की मांग रखी। साथ ही सांसद संजय सेठ ने आनंद विहार तक जाने वाली Jharkhand संपर्क क्रांति एक्सप्रेस को जयपुर तक चलाने का आग्रह किया। वहीं कई बिंदुओं पर चर्चा की। हर घर जल पहुँचाने की प्लानिंग करने वाला पहला राज्य Jharkhand. पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि जल जीवन मिशन के तहत हर घर में नल से शुद्ध जल देना सरकार की प्राथमिकता है। इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए संकल्पित होकर कार्य करना होगा। उन्होंने कहा कि विभाग के अधिकारी, क्षेत्रीय अभियंता और संवेदक संकल्प लेकर इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कार्य करें और इस दिशा में आ रही समस्याओं और अड़चनों को दूर करने का प्रयास करें।
वे जल जीवन मिशन के तहत हर घर नल से जल उपलब्ध कराने को लेकर आयोजित राज्य स्तरीय कार्यशाला में बोल रहे थे। बता दें, मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा कि हमने अब तक योजना का इक्कीस फीसदी लक्ष्य प्राप्त किया है। Jharkhand में वज्रपात। बारिश के मौसम में वज्रपात होना आम बात है। ग्रामीण इलाकों में तो अक्सर इस तरह की घटनाएँ देखने और सुनने को मिल जाती है, लेकिन सरकार के पास इसे रोकने के लिए अब तक कोई भी एक्शन प्लान नहीं है। बता दें, तड़ित चालक की भी स्थिति ऐसी है कि आधे से ज़्यादा बेकार स्थिति में है। हालाँकि मौसम विभाग जरूर समय से पहले मैसेज के जरिए अलर्ट करता है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों के लोग अभी तक इसकी जानकारी नहीं पहुँच पाती। इसकी बड़ी वजह लोगों का टेक फ्रेंडली न होना है। आंकड़े के मुताबिक पूरे राज्य में हर साल 350 लोगों की मौत वज्रपात से हो जाती है, जबकि यहाँ हर साल करीब साढ़े चार लाख बार थंडरिंग और वज्रपात होता है। रांची से हावड़ा तक दौड़ेगी Vande Bharat train. Ranchi rail division में हटिया से हावड़ा तक वंदे भारत ट्रेन चलाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। ट्रेन 150 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पटरियों पर दौड़े, इसके लिए ट्रैक में थिंक वेब स्विच लगाने का काम शुरू कर दिया गया है। वहीं हटिया यार्ड में भी बदलाव किए जा रहे हैं। रेलवे अधिकारी ने बताया कि रांची रेल डिवीजन में 170 जगहों पर थिंक वेब स्विच लगाए जाएंगे। इससे ट्रेनों की रफ्तार आने वाले दिनों में और अधिक बढ़ेगी। देवघर श्रावणी मेले में सुल्तानगंज के लिए रांची गोड्डा एक्सप्रेस में सीट फुल। धनबाद के रास्ते सुल्तानगंज जाने वाली एकमात्र सीधी ट्रेन रांची गोड्डा एक्सप्रेस में सीट फुल हो चुकी है। ट्रेन में जुलाई व अगस्त में एक भी सीट खाली नहीं है। बता दें, यही नहीं, धनबाद से भागलपुर जाने वाली ट्रेन रांची गोड्डा व वनांचल एक्सप्रेस में भी सीट खाली नहीं है। 18 जुलाई के बाद सीट खाली नहीं है। इससे श्रावणी मेले में देवघर जाने वालों के लिए ट्रेन से सफर करने में परेशानी हो रही है। श्रावण मास की शुरुआत 14 जुलाई से हो रही है। देवघर में इस बार श्रावणी मेला लगेगा। बता दें, दो साल के बाद यहाँ श्रद्धालुओं का जुटान होगा। दलमा में वन्य प्राणियों की संख्या तीन गुना बढ़ी। पर्यावरणीय असंतुलन और वन्य प्राणियों पर छाए संकट के बीच दलमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से अच्छी खबर सामने आ रही है। बता दें, हाथियों के लिए संरक्षित दलमा की सेंसर रिपोर्ट 2022 जारी कर दी गई है। इस बार की गणना में हाथी, बंदर, जंगली मुर्गी, सुअर, मोर, लाल गिलहरी, मोर और लोमड़ी की संख्या में दोगुना से तीन गुना तक की वृद्धि दर्ज की गई है। रिपोर्ट के मुताबिक हाथियों की संख्या सड़सठ से बढ़कर 104 हो गई है। वहीं साल 2019 में हाथियों की संख्या सड़सठ थी।
जमशेदपुर वीमेंस कॉलेज बना यूनिवर्सिटी। जमशेदपुर वीमेंस यूनिवर्सिटी में इंटर की पढ़ाई पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी होने के पंद्रह दिनों के बाद भी जमशेदपुर वीमेंस यूनिवर्सिटी में इंटर में एडमिशन लेने की सूचना जारी नहीं की गई। बता दें, जमशेदपुर वीमेंस यूनिवर्सिटी की कुलपति डॉक्टर अंजलि गुप्ता ने दो बार इस संबंध में राजभवन, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग, उच्च शिक्षा विभाग के साथ Jharkhand एकेडमिक काउंसिल को पत्राचार किया है, जिसमें जमशेदपुर वीमेंस कॉलेज के यूनिवर्सिटी बन जाने के बाद इंटर की पढ़ाई करवाने है या नहीं, इस संबंध में दिशा निर्देश देने की अपील की गई, लेकिन अब तक कहीं से भी किसी प्रकार का कोई लिखित जवाब नहीं दिया गया। घरेलू गैस सिलेंडर की कीमतों में बढ़ोतरी। सरकारी तेल कंपनियों Indian Oil Corporation Limited, Bharat Petroleum Limited और हिंदुस्तान पेट्रोलियम ने गैस सिलेंडरों की कीमतों में एक बार फिर भारी वृद्धि की है। बता दें कि गैस कंपनियों ने 14 किलोग्राम घरेलू रसोई गैस सिलेंडर में पचास रुपये का इजाफा कर दिया है। घरेलू रसोई गैस सिलेंडर की नई दरें आज से ही लागू हो गई है, यानी बता दें पचास रुपया ज़्यादा भुगतान करना होगा। एक हज़ार साठ रुपये भुगतान किया जा रहा था, वहीं अब नए रेट से ग्यारह सौ दस रुपया हो गया है। बकरीद और सावन को लेकर अलर्ट मोड पर रांची प्रशासन। बकरीद और सावन को लेकर रांची जिला प्रशासन सतर्कता बरत रहा है। शास्त्रों में बताया गया है कि सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है और सावन में इस दिन का व्रत रखना बहुत शुभ माना जाता है। बता दें, इस बार सावन का पहला सोमवार 18 जुलाई को पड़ रहा है। वहीं इस साल भारत में बकरीद 10 जुलाई 2022 दिन रविवार को मनाए जाने की संभावना है। बता दें कि बकरीद की तारीख चाँद के देखने पर निर्धारित होता है। Jharkhand में आईटीआई का क्रेज हो रहा खत्म, सरकार कराएगी अध्ययन। Jharkhand के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान युवाओं के कौशल विकास व रोजगार प्रदान करने में कितने कारगर है, इसका अध्ययन कराया जाएगा। इससे यह भी पता चलेगा कि आखिर किन कारणों से आईटीआई की लोकप्रियता कम हुई है तथा इनमें नामांकन को लेकर वह क्रेज नहीं रह गया है जो पूर्व में था। Jharkhand सरकार ने पहली बार आईटीआई में पढ़ाई पूरी कर चुके युवाओं का अध्ययन कराने का निर्णय लिया है। यह अध्ययन सरकारी एवं गैर सरकारी आईटीआई में वर्ष 2018 बैच के सफल छात्र छात्राओं के बीच सैंपल के रूप में कराया जाएगा। रांची हिंसा मामला, भाजपा से निलंबित प्रवक्ता नुपुर शर्मा की टिप्पणी के विरोध में रांची में प्रदर्शन व हिंसा से जुड़ी केस की जांच में सीआईडी के साथ साथ पुलिस भी रेस है। बता दें, रांची में 10 जून को नमाज के बाद हुई हिंसा के मामले में पुलिस को यूपी, बिहार, झारखंड के बोकारो, खूंटी समेत अन्य जिलों से लोगों के आने की बात सामने आई है। रांची पुलिस ने घटना के एक सप्ताह पूर्व से घटना के दिन तक बाहर से आए सक्रिय नंबर धारकों की पहचान कर ली है।
अब रांची पुलिस बाहरी नंबर धारकों के स्थानीय कॉन्टैक्ट को रडार पर रख रही है। रांची पुलिस ने तैयारी की है कि घटना के पहले जो लोग रांची आए थे, रांची में उन्होंने किस किस से संपर्क किया था, यहाँ के कौन से लोग फोन पर उन लोगों से संपर्क में थे, इसकी पड़ताल की जाएगी। बंधु तिर्की पर आचार संहिता उल्लंघन का आरोप तय। आदर्श आचार संहिता उल्लंघन के एक मामले में पूर्व मंत्री बंधु तिर्की के खिलाफ आरोप तय कर दिया गया है। बुधवार को एमएलए एमपी की विशेष अदालत में बंधु तिर्की के खिलाफ आरोप गठन किया गया। मामले में अब अभियोजन की ओर से साक्ष्य प्रस्तुत किया जाएगा। बता दें, 21 मई 2018 को बंधु तिर्की के खिलाफ दर्ज आचार संहिता उल्लंघन का मामला दर्ज हुआ था। Jharkhand में एक लाख तिरसठ हजार बच्चों को नहीं मिलेगी किताबें। Jharkhand के एक लाख तिरसठ हजार स्कूली बच्चों को नए सत्र में पाठ्य पुस्तकें नहीं मिल पाएगी। यदि नई और पुरानी पुस्तकों को मिलाकर भी वितरण किया जाए तो भी एक लाख तिरसठ हजार एक सौ छब्बीस विद्यार्थियों को किताबों से वंचित होना पड़ेगा। बता दें, उन्नीस जिलों में जहां बच्चों की तुलना में किताबें कम हैं, वहीं पाँच जिले ऐसे हैं जहां नामांकित बच्चों से ज़्यादा किताबें हैं। गोड्डा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू और पश्चिमी सिंहभूम में अठारह हजार तीन सौ बानवे किताबों का सेट विद्यार्थियों से अधिक है। यदि एक किताबें दूसरे जिलों में दे दी जाए जहां किताबें कम हैं, तभी विद्यार्थियों को लाभ मिल सकेगा। जेएसएससी जेई परीक्षा रद्द करने की मांग। जेएसएससी जेई परीक्षा को रद्द करने की मांग की जा रही है। मंगलवार देर शाम धनबाद में कई छात्र परीक्षा को रद्द करने की तख्ती को लेकर रणधीर वर्मा चौक पहुंच गए। छात्रों द्वारा जेएसएससी जेई परीक्षा को रद्द करने की मांग करते हुए जोरदार नारे लगाए गए और पुरजोर विरोध किया गया। मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर छात्रों ने अपना आक्रोश जताया। बता दें, तीन जुलाई को परीक्षा समय दस बजे से ठीक पहले आंसर वायरल होने की बात छात्रों द्वारा कही गई। वहीं सीटों को बेचने का भी गंभीर आरोप सरकार पर लगाया गया। प्रदर्शन करने वाले छात्र काफी गुस्से में दिखे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।